Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जेजाकभुक्ति के चंदेल शासकों के इतिहास के साधनों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, कई बार चंदेल शासकों के जो जानकारी के स्रोत हैं उनसे संबंध, उसमें से कोई क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आपको वीडियो ध्यान से देखना चाहिए। और इससे पहले हमने गुर्जर प्रतिहारों के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है, तो आप प्ले लिस्ट में जाके और गुर्जर प्रतिहारों के बारे में इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, ठीक है। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और जो भी वीडियोस हम बनाते हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं, तो आप एक वीडियोस को ध्यान से देखिएगा। और यदि कोई सुझाव आप लोगों के पास हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं जेजाकभुक्ति बुंदेलखंड के चंदेल शासकों के इतिहास के साधन। प्रतिहार वंश के पतन के बाद बुंदेलखंड के भूभाग पर चंदेल वंश के स्वतंत्र राजनीतिक इतिहास का प्रारंभ हुआ था। तो देखिए स्टूडेंट्स, प्रतिहार वंश का पतन कब हुआ, कैसे हुआ, इन सब बातों के बारे में हम पहले वीडियो बना चुके हैं, तो आप वहाँ पे देखिएगा, वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, बुंदेलखंड का प्राचीन नाम जेजाकभुक्ति था। चंदेल वंश की जानकारी प्राप्त करने के लिए हम अनेक ऐतिहासिक स्रोत पढ़ते हैं। चंदेल वंश के इतिहास के सर्वाधिक प्रमाणिक साधन उसके शासकों द्वारा उत्कीर्ण करवाए गए बहुसंख्यक अभिलेख हैं। इन अभिलेखों का वर्णन निम्नलिखित है। तो देखिएगा, चंदेल शासकों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जो अभिलेख हैं वो कौन-कौन से हैं, देखिएगा। चंदेल वंश को जानने के लिए इतिहास के साधन, और उनमें सबसे पहले है अभिलेख। खजुराहो छतरपुर मध्य प्रदेश के विक्रम संवत 1011 अर्थात नौ सौ चौवन ईस्वी तथा विक्रम संवत एक हजार उनसठ अर्थात एक हजार दो ईस्वी का लेख। नन्योरा हमीरपुर उत्तर प्रदेश से प्राप्त विक्रम संवत 1055 अर्थात नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी का लेख। मऊ प्रस्तर अभिलेख छतरपुर का लेख। महोबा के किले की दीवार पर अंकित विक्रम संवत 1240 अर्थात ग्यारह सौ तिरासी ईस्वी का लेख। इन सभी लेखों में खजुराहो से प्राप्त हुए लेखों का सर्वाधिक महत्व है। ये दोनों चंदेल शासक धंग के समय के हैं। इनमें चंदेल शासकों की वंशावली तथा यशोवर्मा और धंग की उपलब्धियों का विस्तार पूर्वक वर्णन किया गया है। इस प्रकार ये लेख चंदेल वंश के इतिहास का अध्ययन करने के लिए हमारे प्रमुख साधन हैं।
चंदेल राजाओं ने ही सर्वप्रथम देवनागरी लिपि का प्रयोग अपने लेखों में करवाया था। चंदेल वंश के इतिहास पर प्रकाश डालने वाले ग्रंथों में कृष्ण मिश्र के प्रबोध चंद्रोदय, राजशेखर का प्रबंध कोश, चंद्रबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो तथा परमार रासो, जगनिक कृत आल्हाखंड आदि महत्वपूर्ण हैं। प्रबोध चंद्रोदय से चंदेल तथा चेदी राजाओं के संघर्ष का पता चलता है। प्रबंध कोश के मदन वर्म प्रबंध से चंदेल नरेश मदन वर्मा के विषय में सूचना मिलती है। चंद्र बरदा चंद बरदाई तथा जगनिक के ग्रंथ चाहमान शासक पृथ्वीराज तृतीय तथा चंदेल शासक परमर्दी के बीच संघर्ष का रोचक विवरण प्रस्तुत करते हैं। मुस्लिम लेखकों के विवरण भी चंदेल इतिहास के बारे में सूचना प्रदान करते हैं। इनमें इब्न उल अतहर, निजामुद्दीन, हसन निजामी आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। अतहर तथा निजामुद्दीन तथा चंदेल शासक विद्याधर के बीच होने वाले संघर्ष का विवरण देते हैं। वहीं विद्याधर की शक्ति की प्रशंसा करते हैं। हसन निजामी के विवरण से पता चलता है कि चंदेल राज्य पर आक्रमण तथा उसे जीत जीत जाने का विवरण भी मिलता है। चंदेल शासकों द्वारा बनवाए गए मंदिर तथा मूर्तियाँ खजुराहो से मिलती हैं। इनसे जहाँ एक और उनके धार्मिक विचारों तथा विश्वासों का पता चलता है, वहीं दूसरी ओर कला एवं स्थापत्य कला का भी पता चलता है। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने चंदेल शासकों की जानकारी के स्रोतों के बारे में जानकारी प्राप्त की और आगे भी हम आपको चंदेलों का जो राजनीतिक इतिहास है और जो प्रमुख शासक हुए हैं उन सभी के बारे में डिटेल से बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।